हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपका अपना दोस्त Dharmendra Kumar. Line by line Hindi N C E R T series अपन देख रहे हैं और अपना जो करंट चैप्टर है वो है वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत। पांच टॉपिक ऑलरेडी अपन कंप्लीट कर चुके हैं और आज अपना नेक्स्ट टॉपिक है वंशागति का क्रोमोसोम नियम। काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस इस टॉपिक से अपन जो चैप्टर अपन ने अब तक देखा था और जो आगे अपन देखने जा रहे हैं वो उस उन, उन सबको ये एक दूसरे से कनेक्ट करता है, उन सबको एक दूसरे से जोड़ता है। कुछ साइंटिस्ट के बारे में बता रखा मेंडल के अलावा कि मेंडल साहब ने जो काम किए थे वो पब्लिश नहीं हुए, तो कुछ समय बाद में कुछ साइंटिस्ट आए थे, उन्होंने बताया था कि जो मेंडल साहब बता के गए वो सही है। तब बताया कि साहब मेंडल साहब जो क्या है आनुवांशिकी के जनक है, ठीक है। और साथ साथ में जीन और जो क्रोमोसोम है, गुणसूत्र है, वो एक दूसरे के समान होते हैं, ये भी कुछ कुछ साइंटिस्ट ने बताया था। तो उसके बारे में आज के टॉपिक में अपन डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट अपन करते हैं। आप लोग NCERT लेके बैठिएगा, नोटबुक लेके बैठिएगा, जिससे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो उसे नोट करते चले। वंशागति का क्रोमोसोम सिद्धांत, क्रोमोसोम को हिंदी में बोलते हैं गुणसूत्र। लक्षणों की वंशागति पर किया गया कार्य अठारह सौ पैंसठ में प्रकाशित हो चुका था, परंतु कई कारणों से उन्नीस सौ तक ये कार्य अज्ञात ही रहा। मेंडल साहब ने सात वर्षों तक अपने जो प्रयोग किए थे अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ तिरसठ के बीच में, और उनका जो काम जो पब्लिश हुआ था वो हुआ था अठारह सौ पैंसठ में। लेकिन कुछ चार से पांच रीजन ऐसे थे, वैसे ज्यादा थे, आठ दस रीजन थे, लेकिन NCERT में चार पांच रीजन बता रखे हैं जिसकी वजह से मेंडल साहब फेमस नहीं हो पाए, ठीक है। और वापस से उन्नीस सौ में क्या हुआ, उसे वापस से जो वंशागति के जो नियम है उस पर कुछ साइंटिस्ट ने वापस से काम किया और तब बताया कि साहब जो मेंडल साहब ने सात वर्षों में काम किया था वो ही सही है, ठीक है। तो एक तो अब रीजन कौन कौन से जिसकी वजह से उन्नीस सौ तक उनके कार्य अज्ञात रहे। पहला जो है कि आज की तरह उन दिनों संचार की सुविधा अच्छी नहीं थी जिससे कार्य को प्रचार मिल पाता। संचार का मतलब आज के समय में क्या, देखो इलेक्ट्रिक है, प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रिक मीडिया है, ठीक है। तो ये जो है जो भी कार्य किया जाता है उसे हाथों हाथ से पब्लिश हो जाता है, ठीक है। पहले ऐसा नहीं था, पहले ऐसा नहीं था। जैसे जिस कंट्री से मेंडल बिलोंग करते थे, हो सकता है जिस स्टेट से बिलोंग करते थे उसी उसी में क्या हुआ, पब्लिश हुआ हो। लेकिन आज के समय में क्या है, इंटरनेट है, इलेक्ट्रिक मीडिया है, न्यूज है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है, एक से दूसरे में, एक से दूसरे देश में, एक जगह से दूसरे देश में भी पब्लिश हो जाता है। मतलब जो कार्य है उसका प्रचार हाथों हाथ मिल जाता है। दूसरा जो कारण था जीन, या मेंडल ने जिसे कारक कहा था, जीन तो बताया जॉनसन ने, मेंडल ने कारक कहा के लिए यह संकल्पना की कि वे लक्षणों के नियंत्रण की स्थायी और विविध इकाइयों के रूप में है तथा इनका नियंत्रण की संकल्पना, अर्थात ऐसे एलील जो एक दूसरे के साथ सम्मिश्रण नहीं होता है, मेंडल के समकालीन वैज्ञानिकों को रास नहीं है, क्योंकि ये लोग प्रकृति की विविधता के आभासी सतत रूप से ही परिचित थे, ठीक है। तो दूसरे में क्या हुआ, दूसरे में जो मेंडल के समकालीन वैज्ञानिक थे उनको जीन या जो कारक कारक बताया था मेंडल साहब ने, जो क्या करते हैं, लक्षणों को नियंत्रण करने वाले स्थायी इकाई है, लक्षणों के नियंत्रक की स्थायी एवं विविक्त इकाई है, ठीक है। और इनके नियंत्रण की जो संकल्पना मेंडल ने बताई थी, ठीक है, कि उसने ये भी बोला था, कुछ नियम बताए थे, प्रभावितता का नियम या स्वतंत्र अपव्यवन का नियम, बोले कि जो कारक है या जो एलील है वो एक दूसरे के साथ में मिश्रित नहीं होते हैं एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में। तो ये भी मेंडल के साथ वाले जो वैज्ञानिक थे उनको समझ में नहीं है, क्योंकि उनको प्रकृति का जो केवल आभासी ज्ञान था बस, और ज्यादा डीप से उनको पता ही नहीं था, ठीक है। तीसरा कारण की अपन बात करें, तीसरे, उस समय के जीव वैज्ञानिकों को मेंडल का जैव घटना के स्पष्टीकरण के लिए अपनाया गया गणित आधारित रास्ता बिल्कुल नया और कई जैव वैज्ञानिकों द्वारा अस्वीकार्य था। तो ये इंट्रोडक्शन में मैं आपको बता चुका हूँ कि मेंडल ने गणित यूज में ली थी, क्योंकि मेंडल साहब जो है खुद एक मैथमेटिशियन थे, गणितज्ञ थे, और संख्यात्मक जिसे अपन बोल रहे हैं कि संख्यात्मक जो कैलकुलेशन थी उसका रिजल्ट जो संख्यात्मक ही था, जैसे नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक या तीन अनुपात एक, जीनोटाइप फिनोटाइप की जो अपन बात करते हैं, तो ये उस समय के जो वैज्ञानिक थे उनको रास नहीं आया, बोले यार ये तो गणित वाला है, बायो में घुस रहा, हटाओ इसको, रिजेक्ट करो यहाँ से, ठीक है। तो वो समझ में नहीं आया। अंत में भले ही मेंडल का कार्य यह इंगित करता था कि कारक विविक्त इकाइयां होती है, फिर भी वह इनकी उपस्थिति का भौतिक प्रमाण नहीं दे पाया और ना ही बता सका कि वो किस पदार्थ का बना होता है, ठीक है। तो मेंडल साहब से क्रॉस क्वेश्चन किए गए, चलो कि मान लेते हैं आप जो बता रहे हो सही है, लेकिन इसका हमें प्रमाण दो, भौतिक प्रमाण, क्या जीन जो है वो निकाल के बताओ कैसा होता है। अरे भाई कैसे निकाल के बताएंगे, ये तो बता दिया, चलो सेल की बात करें, कोशिका की बात करें तो चलो तो कोशिका दिख जाती है, छोटी इकाई है, लेकिन इससे नीचे इसके जो इससे छोटा जो पार्ट था वो तो मेंडल दिखाने में क्या हो गए, असमर्थ हो गए, मतलब भौतिक प्रमाण नहीं दे पाए। और वो ये भी नहीं बता पाए कि ये किस पदार्थ का बना होता है, किस पदार्थ का मतलब रासायनिक संगठन इनसे पूछा गया कि ये कौन कौन सा रसायनों से बना होता है, इसकी स्थिति किस प्रकार से होती है, वो सब कुछ ये नहीं बता पाया। इसीलिए सन उन्नीस सौ तक वो क्या रहे, उनके कार्य अज्ञात। सन उन्नीस सौ में तीन वैज्ञानिकों जिनका नाम आपको ध्यान में रखना पूछा गया है, ह्यूगो डीवरीज, इसे उद्विकास चैप्टर में वापस अपन पढ़ेंगे, कॉर्ल कोरेंस, ठीक है पूरा नाम नहीं लिखा, ह्यूगो डीवरीज डीवरीज, ठीक है, कॉर्ल कोरेंस आप लिख लीजिएगा, वॉन शेरमाक का नाम पूरा लिखा है, ने स्वतंत्र रूप से अलग अलग रूप से इन्होंने काम किया। लक्षणों के वंशागति संबंधी मेंडल के परिणामों की पुनः खोज की। इस समय माइक्रोस्कोप, अब टेक्नोलॉजी बढ़ रही थी, पचास साल के लगभग, मतलब चालीस साल के लगभग समय हो गया था, टेक्नोलॉजी बढ़ गई थी, तो तकनीकी में प्रगति हो भी होती जा रही थी और वैज्ञानिक सावधानी से कोशिका विभाजन देखने में समर्थ हो चुके थे। कोशिका विभाजन आराम से देख सकते थे। बोले कोशिका विभाजन का इसमें क्या लेना देना, ये सपोज कोशिका है, ये इसका केंद्रक है और इसमें क्या है, ये गुणसूत्रों पर जो डी एन ए वगैरह है वो है। तो कोशिका विभाजन जो होता है दो स्टेज में होता है, दो चरण में होता है। एक तो होता है केंद्रक द्रव्य सॉरी केंद्रक विभाजन, केंद्रक का विभाजन जिसके अंदर होता है, मतलब केंद्रक जो होता है एक से दो जाता है, और दूसरा होता है कोशिका द्रव्य विभाजन। कोशिका द्रव्य का क्या होता है, विभाजन होता है। तो दो स्टेज में होता है, लेकिन इससे पहले एक और स्टेज आती है अंतरावस्था, इंटरफेज जिसे अपन बोलते हैं, जिसमें क्या होता है, जो डी एन ए है या जो क्रोमोसोम जिसे अपन बोलते हैं एक प्रकार से आ, बोल रहे हैं केवल, बाकी दोनों अलग अलग है, ठीक है। तो जो डी एन ए है या जो क्रोमोसोम है उसका क्या होता है, द्विगुणन होता है। मतलब डी एन ए जो होता है, अगर पहले की मात्रा अगर सी है तो वो बाद में टू सी हो जाएगा, मतलब डबल वहां से हो जाएगा, ठीक है। तो वो सारी अवस्थाएं होती है कोशिका विभाजन के दौरान, जिसे अपन माइक्रोस्कोप या सूक्ष्मदर्शी से अपन देख सकते थे, जिससे काफी हेल्प मिली थी साइंटिस्टों को। तो कोशिका केंद्रक में एक संरचना की खोज हो चुकी थी। केंद्रक में जैसे मैंने बताया गुणसूत्र या डी एन ए की खोज हो गई थी, जो कोशिका विभाजन के पहले द्विगुणित, ठीक है, डबल हो जाता है एवं विभाजित भी हो जाता है। इनको क्रोमोसोम हटा देते हैं इसे थोड़ा सा अपन पहले, इनको क्रोमोसोम मतलब क्रोमोसोम का होता होता कलर्ड बॉडी, क्रोमोसोम, क्रोमोसोम का मतलब क्या होता है, कलर बॉडी, रंगीन जो पदार्थ होता है, ठीक है। रंग जाने के गुण के कारण रंगीन काय कहा गया, हिंदी में रंगीन काय बोलते हैं, कहा गया। उन्नीस सौ दो में एक अर्धसूत्री कोशिका विभाजन के दौरान क्रोमोसोम की गति का ज्ञान हो चुका था, ठीक है। कोशिका विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन जो होता है, टोटल चार फेज होती है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज, ठीक है। टीलोफेज पूर्वावस्था, मध्यावस्था, ठीक है, अंत्यावस्था वगैरह इस प्रकार के हिंदी में चलती है, तो उस कोशिका विभाजन में अपन देख लेंगे। नेक्स्ट वोल्टर सटन, ये जो स्टेटमेंट पढ़ने जा रहा हूँ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। ये वाला भी साइंटिस्ट का और ये वाला भी साइंटिस्ट का, वोल्टर सटन और थियोडर बो, बोमेरी, दो साइंटिस्ट ने देखा कि क्रोमोसोम का व्यवहार भी जीन जैसा ही है। फिर से बोल रहा हूँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर लीजिएगा, स्टार मार्क कर लीजिए, chromosome is equal to gene. इन दोनों साइंटिस्ट ने बताया क्रोमोसोम का व्यवहार कैसा है, जीन के जैसे ही। इन्होंने मेंडल के नियमों, तालिका पांच पॉइंट तीन, ये पांच पॉइंट तीन में अभी अपन देख लेंगे, ये रही पांच पॉइंट तीन यहाँ पर। तो मेंडल के जो नियमों की बात कर रहे हैं अपन, को क्रोमोसोम की गतिविधि द्वारा समझाया। तो ये पांच पॉइंट आठ देखते हैं अभी। कोशिका विभाजन की समसूत्री एवं अर्धसूत्रण विधियों में गुणसूत्रों के व्यवहार को ध्यान में रखते हुए इसे समझा जा सकता है। नेक्स्ट भी इंपॉर्टेंट है, जीन के समान ही गुणसूत्र भी युग्म में पाए जाते हैं। इन्होंने क्या बताया कि क्रोमोसोम का जो व्यवहार है जीन के व्यवहार के जैसे होता है। अगर क्रोमोसोम जो है पेयर में होता है, जोड़े में होता है इस प्रकार से, तो जीन भी क्या होता है, जोड़े में होता है, इसने ऐसा बताया, ठीक है। युग्म में पाया जाता है तथा एक एलील के दोनों जीन समजात गुणसूत्रों के समजात स्थान पर विद्यमान होता है। अब ये क्या है समझना जरूरी है। सबसे पहले समजात गुणसूत्र अपन समझते हैं। गुणसूत्र पर होते हैं जीन, ठीक है, ना कि जीन पर होता है गुणसूत्र। समजात गुणसूत्र क्या है, ये नर है, ये मादा है। मादा से एन जो अंडाणु आता है, नर से शुक्राणु एन आता है, एक दूसरे के साथ में क्या होता है, जुड़ता है, तो टू एन आता है, टू एन बनते हैं, ठीक है। इससे तेईस गुणसूत्र आए, इससे तेईस आए, तो जो बच्चा बन रहा है उसमें छियालीस हो जाएंगे। अगर नर है तो उसमें वापस अर्धसूत्री विभाजन होगा, वापस से शुक्राणु बन जाएंगे, ठीक है।
तो इसमें क्या होता है, जैसे सपोज कर लो ये गुणसूत्र है इस प्रकार से नर वाले और ये मादा वाले हैं, इसमें इस प्रकार से सपोज कर लो, ये अलग अलग शेप में बता देता हूं मैं। तो जब ये जुड़ते हैं तो इससे नर से अगर ये यहाँ पर आया गुणसूत्र और मादा से ये वाला आया, तो ये मादा और नर वाला क्या एक दूसरे से लगभग लगभग समान ही दिख रहे हैं। ये गुणसूत्र है और गुणसूत्र पर क्या होता है, जीन होता है। ये पहला जीन हो गया, ये दूसरा हो गया, इसी प्रकार से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो जो समान प्रकार के गुणसूत्र एक दूसरे के पास में आते हैं उसे अपन बोलते हैं समजात गुणसूत्र। ये क्या हो गया, समजात गुणसूत्र। और इसके ऊपर जो जीन है वो होते हैं, ये ये जीन मैंने बात कर ली, ठीक है, ये मैंने जीन बात जीन की बात कर ली। तो एक एलील के दोनों जीन समजात गुणसूत्रों के समजात स्थान, मतलब जो समजात गुणसूत्र, पहला गुणसूत्र ये, दूसरा गुणसूत्र ये, इसका जो स्थान है वो सेम होना चाहिए। तो ये जीन के दो एलील हैं, जीन के क्या है, दो एलील है, पहला एलील यहाँ पर है तो दूसरा भी क्या होगा, इसी लोकेशन पर होगा, समान लोकेशन पर होगा। वो स्टेटमेंट ये कहना चाह रहा है। क्लियर है? तो यहाँ पर देखो चित्र पांच पॉइंट आठ में ये जीवन जो लिखा है ये अंतरावस्था है भाई साहब अपनी, जी वन एस और जी टू, ये अवस्था है कोशिका विभाजन की, जिसमें क्या होता है, जो डी एन ए है उसका प्रतिकृतिकरण होता है, कोशिका द्रव्य की जो मात्रा बढ़ती है वहां पर, ठीक है। ये अपने पास क्या है, नॉर्मल कोई भी पार्ट बता रखा है इसने, ठीक है। चार क्रोमोसोम वाली कोशिका में अर्धसूत्रण और जनन कोशिका उत्पादन देखे जा सकते हैं कि ये क्रोमोसोम कैसे बनते हैं, ठीक है, और जनन कोशिका बनने के दौरान कैसे बीच है। तो ये अपने पास सिंपल सा युगली है, युगली का मतलब समजात युग्म है, ये पेयर पेयर एक प्रकार का। अर्धसूत्री विभाजन पश्चावस्था पहली है ये, जैसे मैंने बताया प्रोफेज मेटाफेज, तो पहला प्रोफेज को अपन बोलते हैं पूर्वावस्था। कोशिका विभाजन अगर आपने पढ़ रखा तो आसानी से समझ में आ जाता है। पूर्वावस्था, मध्यावस्था, अंत्यावस्था और सबसे लास्ट में आता है पश्चावस्था, सबसे पश्च की जो अवस्था होती है। तो इसमें ये अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट है, इसमें अपने पास ही बता रखे, कलर का ध्यान रखना है। अर्धसूत्री विभाजन सेकंड है, तो ये क्या हो गया, अलग हो गया और ये अलग हो गया। और जनन जो कोशिका है ये इसमें क्या होगा, ये जो गुणसूत्र यहाँ से अलग यहाँ पर हो गया, ये इससे अलग हो गया, ये इससे अलग हो गया और ये अलग यहाँ पर हो गए, ठीक है। क्लियर होगा यहाँ तक? अरे यस और नो क्लियर है? बोलो, NEET की कसम है। चलो क्लियर है फिर। अब तालिका पांच पॉइंट तीन क्रोमोसोम और जीन के व्यवहार में पूछ रहा है इसने कुछ। यहाँ पर जो ए है वो जोड़ों में होते हैं, बी भी जोड़ों में होते हैं। अब सीधा सीधा मैं आपको बता देता हूँ क्या ये इसने एक क्वेश्चन पूछा है इस टेबल के हिसाब से। क्या आप बतला सकते हैं कि इन दो स्तंभों ए और बी में से कौन सा क्रोमोसोम का और कौन सा जीन का प्रतिनिधित्व करता है, ये निर्णय आप, आपने कैसे किया? तो ए देखो जोड़े में होते हैं, तो गुणसूत्र और जो जीन होते हैं दोनों ही क्या होते हैं, जोड़े में होते हैं। बी लिखा जोड़े में, तो ये भी क्या होता है, जोड़े में होता है। युग्मक जनन के दौरान इस प्रकार भी संयोजित होता है कि एक युग्मक जोड़े में से केवल एक ही जा पाता है। तो ये अभी अपन ने देख लिया इस डायग्राम में, यहाँ से भी देखा था और पहले मैंने आपको यहाँ पर भी बता दिया। तो ये जीन और क्रोमोसोम दोनों की अपन बात करते हैं तो ये क्या होता है, एक ही जाता है, ठीक है। क्योंकि अपन ने बात की सटन और बोवेरी ने बताया था ऐसा कि गुणसूत्र और जीन का व्यवहार क्या होता है, समान होता है। अलग अलग जोड़े एक दूसरे से स्वतंत्र विसंयोजित होता है, तो ये भी अपन ने बात की थी। विसंयोजन जो देखो यहाँ पर ये कैसे विसंयोजित होता है, तो ये अलग अलग जोड़े जो थे ये गुणसूत्र थे यहाँ पर, ये क्या है चार क्रोमोसोम गुणसूत्र जो है विसंयोजित हो रहे हैं, अलग अलग जोड़े अलग अलग हो रहे हैं, एक जोड़ा दूसरे से स्वतंत्र विसंयोजित होता है। इसमें भी यही बात बोली, बोले तीनों पॉइंट तो सेम ही बोले इसने। तो इसका जो आंसर है आप लोग मुझे बताएंगे, इसका जो आंसर है वो आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट करके, ठीक है, वो आप मुझे बताएंगे तभी मैं आपको ये जो कमेंट करेगा बालक और बालिका उसको मैं उसका आंसर अगर करेक्ट है तो भी मैं बता दूंगा। ए क्या जीन है या क्रोमोसोम है, दोनों में से एक आपको बताना है, और बी क्या है, क्या जीन है या क्रोमोसोम है, ठीक है। नहीं तो इसका मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, पहले आप चौबीस घंटे के लिए इसे ट्राई कीजिए और उसके बाद में कमेंट करके बताइए, मैं आपको बता दूंगा ए और बी यहाँ पर क्या है, तभी मुझे पता चलेगा कि आपने कितना ध्यान से देखा इसे। अर्धसूत्रण फर्स्ट की पश्चावस्था में क्रोमोसोम के दो जोड़े मेटाफेज पट्टिका पर एक दूसरे के से स्वतंत्र रूप से पंक्तिबद्ध हो जाता है। चित्र पांच पॉइंट नौ, पांच पॉइंट नौ का है, यह है पांच पॉइंट नौ, अभी देख लेंगे अपन। इसे समझने के लिए दाएं और बाएं स्तंभों के चार अलग रंगों के क्रोमोसोम की तुलना करो। बाएं स्तंभ में संभावना फर्स्ट नारंगी और हरे एक साथ वियोजित होता है, ये देख लो ना यार, इसमें फालतू फर्जी बात लिखी। ये देखो दो अलग अलग प्रकार के क्रोमोसोमों का स्वतंत्र अपव्यय बता रखा है, दो अलग अलग प्रकार का एग्जाम्पल इसने लिया है। ये पश्चावस्था मतलब सबसे लास्ट की अवस्था है, ठीक है, अर्धसूत्रण फर्स्ट में क्लियर है, अर्धसूत्रण फर्स्ट में यहाँ तक ये कोई दिक्कत नहीं आई, ठीक है। अर्धसूत्री सेकंड में आता थोड़ा सा प्रॉब्लम, तो ये पश्चावस्था अर्धसूत्री सेकंड की यहाँ से स्टार्ट होती है। तो फर्स्ट से सेकंड में जब अपन चले हैं यहाँ पर, फर्स्ट से सेकंड में अपन चले हैं यहाँ पर, तो यहाँ देखो ये जो कलर है नारंगी कलर, इसने बोला ये नारंगी, और ये जो नीचे वाला कलर बता रखा है ये इसके साथ में आया है यहाँ पर, मतलब ये वाला जो पार्ट था अलग हो गया यहाँ पर, और ये वाला पार्ट यहाँ पर अलग हो गया। इसमें भी देख लो ये नारंगी के साथ में जो रेड आ रहा है ये वाला इसमें अलग यहाँ पर हो गया, और इसमें भी यहाँ पर अलग हो गया है, ठीक है। समजात गुणसूत्र के अलग अलग पार्ट हो रहे हैं वापस से, अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है। जैसे मैंने बोला एन और एन और एन जब एक दूसरे के साथ में आए तो पहले टू एन बने थे, और नर और मादा जो भी है तो युग्मक बनेगा, वापस एन आएगा, ठीक है। तो ये अलग अलग यहाँ पर हो रहे हैं अर्धसूत्री विभाजन की मदद से। अब उसके बाद में नेक्स्ट क्या हुआ, जनन कोशिकाएं पश्चावस्था में देखो वापस से ये अलग हो गया, इसमें ये अलग हो गया, और ये और ये अलग हो गया। इसमें भी सेम देखो कलर में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, एक दूसरे के साथ में क्या हो रहे हैं अलग ही हो रहे हैं। तो एक लंबा श्वेत तथा छोटा श्वेत क्रोमोसोम और लंबा काला और छोटा काला क्रोमोसोम एक ही ध्रुव पर, ठीक है। इसमें ऐसा तो आ, लंबा छोटा तो बता रखा है, बाकी जो है कलर में थोड़ा सा चेंज है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो कहने का तात्पर्य इतना सा ही है कि ये जो क्या है अलग अलग ही यहाँ से क्या हो रहे हैं, सेपरेट हो रहे हैं, ठीक है। बोला है जो विसंयोजन हो रहा है तो क्या है, विसंयोजन अपने अपने साथ के कलर वालों के साथ में हो रहा है, ऐसा नहीं है कि मिश्र हो गए यहाँ पर, ठीक है।
नेक्स्ट, सटन और बोवेरी ने तर्क प्रस्तुत किया कि क्रोमोसोम युग्म का जोड़ा बन जाता है या अलग होना अपने में ले जाए जा रहे कारकों के विसंयोजन के कारण बनेगा। सटन ने क्रोमोसोम के विसंयोजन के ज्ञान को मेंडल के सिद्धांतों के साथ जोड़कर वंशागति का क्रोमोसोम या सिद्धांत दिया था। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या केवल सट्टन ने अपने अकेले के जो प्रयोग थे, जो रिजल्ट थे, उससे क्या सिद्धांत दिया या मेंडल के साथ में दिया। या दूसरा क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि मेंडल जो वंशागति का क्रोमोसोम सिद्धांत है वो किसने दिया। दोनों टाइप से आपको तैयार रहना। सट्टन ने बताया मेंडल के जो सिद्धांत है उसके साथ में मिलकर वंशागति का क्रोमोसोम सिद्धांत दिया है। इस विचार ने विश्लेषणों का अनुपालन करते हुए थॉमस हंट मॉर्गन मॉर्गन और उसके साथियों ने वंशागति का क्रोमोसोमवाद या सिद्धांत के प्रयोगात्मक सत्यापन की और यौन जनन उत्पादन विभेदन के लिए खोज के आधार की नींव डाली। नेक्स्ट, मॉर्गन ने फल मक्खियों, फ्रूट फ्लाई जिसे बोलते हैं इंग्लिश में और साइंटिफिक नाम है ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर, पर काम किया, जो ये ऐसे अध्ययनों के लिए उपयुक्त पाई गई। ठीक है, चित्र पांच पॉइंट दस। तो चित्र तो आप देख सकते हैं, नर ए वाला बताया जा रहा है, बे वाला मादा बताया जा रहा है। तो इस डायग्राम से एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि नर और मादा, आप ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर को देख करके बता सकते हैं कि नर कौन सा है और मादा कौन सा। तो बिल्कुल बता सकते हैं, नर वाला छोटा होता है, मादा वाला बड़ा होता है। ये थ्योरी में नहीं लिखा है। और ऐसे कौन कौन से कारण थे जिस जिस जो जिससे जिसकी वजह से मॉर्गन ने फल मक्खियों का ही चयन किया, दूसरे जीव थे उसका चयन क्यों नहीं किया। ठीक है, तो सबसे पहला जो कारण है, इन्हें प्रयोगशाला में सरल कृत्रिम माध्यमों पर रखा जा सकता था। कृत्रिम माध्यम छोटा सा जार हुआ है, पेट्री डिश वगैरह हुआ, तो छोटे छोटे इंस्ट्रूमेंट थे उस पर भी रख सकते थे जो सिंपल प्रकार के थे। दूसरा, ये अपना जीवन चक्र दो सप्ताह में पूरा कर लेती है, तो मतलब कम समय में ही अपन क्या कर सकते हैं, स्टडी कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि दो सप्ताह में तो ये जन्म लेकर के मर ही जाएगी। तीसरा, इनमें एकल मैथुन से विशाल संख्या में संतति मक्खियों का उत्पादन संभव था। तो जो प्रोजेनीज यहाँ पर बन रही, संतति बन रही, उसकी भी संख्या क्या है, काफी थी, तो काफी होगी, तो उसमें से जो रिजल्ट को रिजल्ट जो शो करना था वो आसान हो, रिजल्ट को जो सर्च करना था वो आसान यहाँ पर होगा। और साथ में लिंगों का विभेदन भी स्पष्ट था, मैंने बता दिया, नर छोटा होता है, मादा बड़ी होती है। नर और मादा की आसानी से पहचान की जा सकती थी। साथ में ही साथ ही इसमें आनुवांशिक विविधता के अनेक प्रकार थे जो कम क्षमता वाले माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है। विविधता काफी थी इसके अंदर भी, और जिसे छोटे माइक्रोस्कोप से कम क्षमता वाले माइक्रोस्कोप से अपन देख सकते थे आसानी से, हर कोई देख सकता था। ठीक है, तो ये जो कारण थे वो बताए थे, उन्हीं की वजह से मॉर्गन ने सेलेक्ट किए थे। अब जो काम किया था वो किस प्रकार से किया था वो इस टॉपिक के अंदर अपने को नहीं बता रखा है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, NCERT में इतना बता रखा है उतना अपन समझ रहे हैं उसको। यहाँ पर अपना ये टॉपिक भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड कोई आपको डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। डाउट की पिक्चर आपको सेंड करनी है तो इंस्टाग्राम पर मैं आपको Dharmendra कुमार से मिलूंगा, वहां आप अपने डाउट की पिक्चर शेयर कर सकते हैं, डाउट आपके क्लियर वहां पर हो जाएंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, all the very best.